प्यारे बच्चों हमने इससे पहले अलीव से लेकर या तक के कटे हर्फ के उपर पेश लगा कर हमने पढ़ा प्यारे बच्चों हमें पेश वाले हर्फ पढ़ते और लिखते आ गए होगे प्यारे बच्चों आज के सबक में हम पेश वाले हर्फ की मश्क को पढ़ेंगे इन्शाल्ला प्यारे बच्चो पेश वाले हर्फ मिले हुए हमें मिले हुए हर्फ को पढ़ना है तो प्यारे बच्चो आज हम हमारे पेश वाले हर्फ की मश्क को पढ़ेंगे इन्शाल्ला बिसमिल्लाहिर रह्मानि रहें प्यारे बच्चो यहां पर कुन सा हर्फ है तो यहां पर दो चश्महा है और उपर पेश है तो हम कैसे पढ़ेंगे हापेश हूँ वाव जबर व तो हमें क्या पढ़ना है हापेश हूँ वाव जबर व हूँ व इसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है प्यारे बच्चों हमें यहां पर सबसे पहले हर्फ को समझना है एराप को समझना है और बाद में हम हर्फ को पढ़ेंगे तो आसानी से हम आगे का सबक पढ़ सकेंगे प्यारे बच्चों यहां पर फा फा के उपर क्या है जबर तो हमें जबर वाले हर्फ पर चुके तो हमें फा जबर फा क्या पढ़ना है हमें फा जबर फा हा के उपर पेश है तो हम कैसे पढ़ेंगे हापेश हू वाव जबर व फा जबर फा प्यारे बच्चों, हमें इसी तरह हर्फ को समझना है, एराप को समझना है, और फिर रवा के साथ हमें हर्फ को पढ़ना है, यह हर्फ मिले हुए हैं, कैसे है? मिले हुए हर्फ को एराप के साथ समझ कर हमें पढ़ना है, क्या करना है? मिले हुए हर्फ को समझे हमें पढ़ना है, यहां पर मिम जबर म, लाम जबर ल, कापेश कू, तो कौनसा हर्फ पढ़ेंगे? मिम जबर म, लाम जबर ल, कापेश कू, मलक कू, यहां पर हमने जबर और पेश वाले हर्फ को पढ़ हम, मिले हुए हर्फ को हमने समझ कर पढ़ा, इसी तरह आगे के हर्फ भी हम पढ़ना है, क्या जबर चूँ यहां पर है स्वाद पेश सू, हापेश हू, यहां पर फा के नीचे जेर लगा हुआ है तो हम कैसे पढ़ेंगे फाजेर फी हमने यहाँ पर पढ़ा स्वाद पेशू हापेशू फाजेर फी सूहू फी इसी तरह हमें आगे का हर्फी पढ़ना है प्याले बच्चों यहाँ पर है कौपेश कू रा के नीचे जेर है तो हम क्या पढ़ेंग हर्फ को कापपेज कू, रजेरी, हमझा जबर कूरी, अ इसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है, इस्सी तरह ये कुण सा हर्फ है, खा और खाक ऊपर पेज है, तो हम पढ़ेंगे खापपेज, खू लाम जेर, ली लाम के निचे जेर है, इसलिए हम लाम जेर ली, कॉप जबर क, तो हम कैसे पढ़ेंगे? कॉप पेस कू, लाम जेर ली, कॉप जबर क, खूली क, तो प्यारे बच्चों, इसी तरह हमें हर्फ को, एराप को समझ कर पढ़ना है यारे बच्चों, यहां पर कॉफ और कॉफ के ऊपर पेस है प्यारे बच्चों यहां पर कौन सा हर्फ के रा, रा के उपर पेस है इसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है प्यारे बच्चों इसी तरह आगे का हर्फ भी हम पढ़ेंगे तो हमें कैसे पढ़ना है मीमजबर्म, लामपेसलू, मसलू इसी तरह हमें हर्फ और हराफ समझ कर पढ़ेंगे तो हम आसान इससे सब को पढ़ सकेंगे यहाँ पर कौन्सा हर्फ है सिनपेसू यहाँ पर हमज़ा है और हमज़ा के नीचे जेर है तो हम पढ़ेंगे हमज़ा जेर ई, सू, इ, लामजबर्म, ल, ल, सू, इ, ल, किसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है यहाँ पर है लामजबर्म, ल, हपेस, हू, मिमपेस, मू, तो हमें कैसे पढ़ेंगे हर्फ को लामजबर्म, हपेस, हू, मिमपेस, मू, ल, हू, मू, इसी तरह हमें हर्फ और एराप समझ कर पढ़ना है इसी तरह प्याल बच्चों यहां हम पर N और N के ओपर पेस हैं तो हम पढ़ेंगे N पेस U सा के नीचे जेर है तो हम क्या पढ़ना है? सा जेर सी, रोजबर रो तो हमें कैसे पढ़ना है? N पेस U, सा जेर सी, रोजबर रो, उसी रो कैसे पढ़ेंगे बच्चो आइंड इस उस राजिर सी रो जबर र उसी र इसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है तो प्याले बच्चो आगे का हर्फ हम इसी तरह पढ़ेंगे यहां पर काफ और काफ के ऊपर जबर है तो हम पढ़ेंगे काफ जबर क बापेस बू रा जबर र तो हम कैसे पढ़ेंगे हार्फ को काफ जबर क बापेस बू रा जबर र क बू र इसी तरह हम आगे का हर्फ भी पढ़ेंगे यहाँ पर क्या है फापेस फूitel्स टाजेर्ति , हाजवर ह कंझे हम इसे पढ़ेंगे सślपको फापेस फूद्स नाशा नाशेर्ति , हाजवर ह हम इसी तरह भाह से मैं देडिया क्याता है हमने यहां पर पढ़ा. प्यारे बच्चों, हमें हमारी अर्भी की नोटबूक में पेशवाले हर्फ की मश्क का होमवक एक मरतबा लिखना है और पढ़ना है और हर्फ और एराब को समझ कर पढ़ना है. तो प्यारे बच्चों, ये है हमारा आज़का सबक. हम आगे के सबक में इंशाल्ला नया सबक सीखेंगे इंशाल्ला अला हाफीज, असलाम हलो